नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टडी Glows पर। आज का टॉपिक जितना महत्वपूर्ण है, उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इतिहास के कुछ महत्वपूर्ण जो पहलू हैं, उनको पहले जान लें। आज हम लोग बात करने वाले हैं यूएस, ब्रिटेन और ईरान के बीच में। आखिरकार ये क्या कॉन्फ्लिक्ट है जिसके तहत जनवरी 2021 से लगाकर अब तक ईरान ने अमेरिका के ऊपर सीरिया के अंदर 78 टाइम जो है वो हमला किया है। इस पूरे टॉपिक को समझने के लिए आप लोगों को सबसे पहले इंडिया का एग्ज़ाम्पल जो है वो समझाना ज़रूरी है, क्योंकि हम भी एक कॉलोनाइज कंट्री रह चुके हैं और उसका कंसेप्ट जो है वो हम लोग को आज यहाँ पर काफ़ी अच्छे से समझने में मदद करेगा इस टॉपिक को। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग आज की बहुत बेहतरीन टॉपिक की। रिसेंटली हुआ क्या है उसके बारे में मैं आप लोग को बता देता हूँ और फिर हम लोग इंडिया के एग्ज़ाम्पल के बारे में बात करेंगे। रिसेंटली क्या हुआ है कि यूएस और ईरान के बीच में क्लैश हुआ है सीरिया के अंदर और यूएस ने एयर स्ट्राइक की है, जो ईरान का बेस है, एयरफोर्स बेस है वहाँ पर। लेकिन यूएस के द्वारा ये एयर स्ट्राइक क्यों की गई है और फिर जो बाइडन ने यहाँ पर धमकी भी दे दी है कि हम किसी भी हालत में पीछे हटने वाले नहीं हैं, क्योंकि हमारे इरादे जो हैं वो हमने ऐसे बनाए हैं कि हम किसी भी परिस्थिति में पीछे नहीं हटेंगे। तो इसको हम लोग एक एग्ज़ाम्पल से समझेंगे। इंडिया एक कॉलोनाइज कंट्री रहा है। देखिए, जितने भी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो हमेशा मिडिल ईस्ट को या फिर एशियन कंट्रीज़ को एक मार्केट के रूप में देखते हैं। भारत के अंदर जितना भी कच्चा माल, रॉ मटेरियल प्रोडक्शन होता था, खासतौर पर वेस्ट बंगाल के अंदर, या हम लोग कहें उस समय का बंगाल था, तो जितना भी रॉ मटेरियल प्रोडक्शन होता था उसको शिप्स के थ्रू पहुँचा दिया जाता था ब्रिटेन के अंदर। और ब्रिटेन उन्हीं का एक तैयार माल जो रेडी प्रोडक्ट है, जैसे मान लीजिए कि हमारे पास में कपास है, तो कपास जो है उसको कम दाम में ब्रिटेन खरीदा करता था और उसके बाद में उसका शर्ट बनाकर हमको ही बेच दिया करता था। जिस कच्चे माल को उसने दस रुपए में खरीदा है या सौ फिर सौ रुपए में खरीदा है, उसको वो शर्ट बनाकर हमको फिर ढाई सौ या पाँच सौ रुपए में बेचा करता था। जिस शर्ट को हम लोग खुद बना सकते थे, उसी शर्ट को हमको पाँच सौ रुपए में चिपका दिया। मतलब हम लोग दो तरफ़ से ठगे गए। एक तरफ़ से कच्चा माल जो है वो हमारा सस्ते में खरीद लिया और दूसरी तरफ़ से उस शर्ट को बेचकर दुगने दाम में हमसे फिर से पैसा कमा लिया। तो जितने भी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं वो हमेशा ऐसे देशों को, भारत जैसे देशों को या फिर मिडिल ईस्ट के जो जितने भी देश हैं उनको एक मार्केट के रूप में देखते हैं। चलिए इतिहास के कुछ पन्ने जो हैं वो आप लोग को यहाँ पर बताए जाएँगे, आप लोग ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को मैप से गो थ्रू करवा देता हूँ। देखिए यहाँ पर ये जो आप लोग कंट्री देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा ये मिडिल ईस्ट का एक एरिया है और यहीं पर जो है वो ईरान स्थित है। ये वाला जो एरिया है वो ईरान का है।
एक फिर यहाँ पर है ब्रिटेन और यह है यूएसए। मतलब इस शतरंज के गेम के अंदर ये तीन खिलाड़ी आप लोगों को समझना ज़रूरी है। ईरान एक शिया बाहुल्य एक देश है और आप लोगों ने कहा हो, सुना होगा कि पर्शिया से राजकुमार आएगा और मुझे लेकर जाएगा, सफ़ेद घोड़े पर आएगा। तो पर्शिया यही था, ईरान वाला जो एरिया है इसी को हम लोग पर्शिया कहते थे। देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे ब्रिटेन की, यूके की हम लोग बात करेंगे। यूके ने हमेशा इंटरवेंशन की है ईरान के अंदर ऑयल और गैस के लिए, क्योंकि महत्वपूर्ण बात तो यह है कि ईरान के पास में वो टेक्नोलॉजी नहीं है, मतलब पहले तो नहीं थी इतनी कि जिसके थ्रू वो ऑयल और गैस को वहाँ से प्रोडक्शन कर सके, उसको ज़मीन से बाहर निकाल सके। यूके ने कहा कि हम जो है ये आपको पूरा काम करके देंगे, लेकिन इस पर जितना भी सेल का आप एक्सपोर्ट करेंगे वो कंट्रोलिंग सिस्टम जो है वो हमारे पास में होगा। तो यूके ने ईरान का जितना भी ऑयल और गैस का मार्केट था, या हम लोग कहें प्रोडक्शन जो सिस्टम था, उसको काफ़ी अच्छे से हैंडल किया था। यूएस जो है वो यूके का बहुत अच्छा मित्र है। यूएसए ने कहा कि यार हमें भी जो है अपने साथ में मिला लो, तुम लूट रहे हो, हम भी साथ में लूट लेंगे। तो ईरान के अंदर जितने भी ऑयल और गैस फील्ड्स हैं, इन दोनों ने मिलकर जो है काफ़ी अच्छे तक लूटे हैं। फिर 1953 के अंदर क्या होता है कि जितना भी यहाँ पर राजतंत्र जो चल रहा था ईरान के अंदर, उसका एंड होता है और डेमोक्रेटिक पार्टी जो है वो अस्तित्व में आती है। जो डेमोक्रेटिक लीडर बनते हैं वो ये चाहते थे 1953 के अंदर कि ईरान से जितना भी ऑयल और गैस का प्रोडक्शन हो रहा है उसको एक नेशनलाइज वे के अंदर हम लोग इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर पहुंचाना शुरू कर दे। इस समय यूके और यूएसए को यह लगने लग गया कि अगर ईरान ने अपना तेल और गैस दूसरे देशों को बेचना शुरू कर दिया तो हमारा कंट्रोलिंग पावर खत्म हो जाएगा और जिस कच्चे दाम के अंदर, जिस कम दाम के अंदर हम लोग यहाँ से ऑयल और गैस को खरीद रहे हैं, वो अपना फिर दाम बढ़ा देगा, क्योंकि जिसकी मार्केट में डिमांड होती है वो अपनी प्राइसेस को ऑटोमेटिक जो है इंक्रीज कर देता है। इससे यूके और यूएसए बड़े नाखुश थे। इन्होंने क्या किया कि यूएसए ने और यूके ने मिलकर ये जो डेमोक्रेटिक पार्टी का या डेमोक्रेटिक हम लोग कहें कि लोकतांत्रिक देश का पहला जो यहाँ पर प्रधानमंत्री बना था, उसको क्या कर दिया, यहाँ से रिमूव कर दिया। हम लोग कहेंगे राष्ट्रपति को यहाँ से रिमूव कर दिया। रिमूव करने के बाद इन्होंने एक कठपुतली, एक पपेट यहाँ पर बैठा दिया, जो कि पूरा यहाँ पर यूएसए और यूके की जितनी भी पॉलिसीज़ थी उनको यहाँ पर रन कर रहा था। 1970 आते आते यूएसए और ईरान के बीच में एक न्यूक्लियर डील होती है। वो न्यूक्लियर डील जो है वो फेल हो जाती है, क्योंकि यूएसए ने अपने वहाँ पर जो है इंटरेस्ट थे कुछ ज़्यादा ही दिखा दिए थे। यूएसए ने कहा था कि हम जो है वो टेक्नोलॉजी को ट्रांसफ़र करेंगे, लेकिन बाद में फिर ईरान को यह समझ में आने लग गया कि कहीं ना कहीं यूएसए जो है वो हमको ठग रहा है। और ये बात ईरान के नागरिकों को बहुत अच्छे समझ में आने लग गई। जैसे हम एक कॉलोनाइज कंट्री थे, हमको बाद में समझ में आया कि बेसिकली यूके, ब्रिटेन जो है वो हमसे ठगी कर रहा है। वैसे ही ईरान के जो नागरिक थे उनको भी थोड़ा बाद में समझ में आया कि वाकई में ये तो खेल ही दूसरा चल रहा है। फिर ईरान के जितने भी सिटीजन्स थे वो इनका विरोध करने लग गए।
जब विरोध इतना ज़्यादा बढ़ गया तो इन्होंने अपने, यानी कि ईरान को कंट्रोल करने का या फिर जितने भी गल्फ कंट्रीज़ थे उनको कंट्रोल करने का एक नया अड्डा जो है वो बनाया, जिसको हम लोग कहते हैं सीरिया। आप इस मैप को ध्यान से समझिएगा कि ये तो है ईरान और ईरान के पास में है इराक, ये है सीरिया। सीरिया जो है, ये ईरान और यूएसए का दोनों तरफ़ से जो है वो एक ऐसा पूरा का पूरा प्लेस बन चुका है जहाँ पर ये दोनों जो है वो अपने काम को अंजाम देते हैं। अब हम लोग आज के टॉपिक पर आते हैं। ईरान बेसिकली ईरान के भी यहाँ पर बेस है, आर्मी बेस है और यूएसए के भी आर्मी बेस है। अब रिसेंटली हुआ क्या है कि ईरान ने यहाँ के यानी कि यूएसए के कॉन्ट्रैक्टर जो है उसके ऊपर अटैक किया और उसको खत्म कर दिया। बहुत सारे लोग जो है इसके अंदर घायल भी हुए हैं, आगे हम लोग बात करेंगे। लेकिन यूएसए ने फिर इसके ऊपर प्रतिक्रिया जो है वो दी है और ये कहा है कि यूएस जो है वो ईरान के ऊपर, ईरान की जितनी भी बेस है सीरिया के अंदर, वहाँ पर वो एयर स्ट्राइक करेगा और कर भी दी है वहाँ पे एयर स्ट्राइक। और इसके बाद में ईरान जो है वो भी बिल्कुल सामने दोनों के आ चुका है। यहाँ पर एक कार्टून जो है वो आप लोगों को ये समझा रहा है कि बेसिकली यूएसए जो है वो ईरान की ये जो जड़ें हैं इनको काटता है और हमेशा यूएसए की जितनी भी पॉलिसीज़ हैं आज दुनिया से छिपी नहीं है। यूएसए जिस तरीके से प्रेजेंट होता है और जिस तरीके से काम करता है वो सबके समझ में आता है, लेकिन ईरान, ये जो यूएसए है इससे दूसरे देश इसलिए बचे रह जाते हैं, यानी कि जो है कंट्रोल जो है वो अपना खो दे, इसलिए खो देते हैं क्योंकि यूएसए जो है इसकी इकोनॉमिक पावर इतनी ज़्यादा बड़ी है कि वो दूसरे देशों के ऊपर सैंक्शंस लगा देते हैं। उनके इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे जो है वो सैंक्शन लगा देते हैं, जिसके कारण उस देश की पूरी इकोनॉमी जो है वो डाउन चली जाती है। ये ईरान के साथ भी ऐसा हुआ था। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यूएसए ईरान को ये दिखा रहा है, यूएसए ईरान को दिखा रहा है कि नो आफ्टर you, अगर आप नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा, वॉर हो जाएगा। और ईरान कह रहा है कि देखिए, देखो उधर यूएसए को कि आपके जाने के बाद क्या हो जाएगा, वॉर हो जाएगा। समझ रहे हैं आप लोग? मतलब यूएसए समझा रहा है कि हम अगर चले जाएँगे तो फिर क्या हो जाएगा, वॉर हो जाएगा। और ये कह रहे हैं कि भाई आप चले जाएँगे तो भी वॉर होगा। मतलब यूएसए की भूमिका है कि चाहे वो अब रहे या ना रहे तो फिर वॉर होना तय है। ऊपर से जो है दुश्मनी दिखा रहे हैं, नीचे जो है हाथ मिला रहे हैं। मतलब ट्रेडिंग तो जो है चल रही है, लेकिन ऊपरी तौर पर दुश्मनी जो है वो दिखा रहे हैं। चलिए न्यूज़ पर हम लोग आते हैं। प्रेसिडेंट जो बाइडन ने स्टेटमेंट दिया है कि रिसेंटली जो एयर स्ट्राइक हुई है बिटवीन ईरान और यूएसए, 23 मार्च को ये हुई है सीरिया के अंदर। We are not going to back down, हम लोग पीछे नहीं जाएँगे, किसी भी परिस्थिति में हम लोग जो है वो पीछे नहीं जाएँगे, हम लोग एक स्ट्रॉन्ग एक्शन जो है वो लेंगे to protect our citizens. In fact on Thursday Iran backed groups attacked the US base in Syria. तो ईरान ने भी वापस जो है हमला किया है सीरिया के अंदर यूएस बेस के ऊपर।
American contractor was killed and six soldier were injured. तो अमेरिकन जो कॉन्ट्रैक्टर था वो यहाँ पर क्या होता है, इंजर्ड होता है। बेसिकली सीरिया के अंदर ये सभी जो है अपने प्रोजेक्ट्स को रन कर रहे हैं। तो ये यहाँ पर जो है अमेरिका को काफी नुकसान होता है। According to the US, US Iranian drones war was were use in attack. तो रिसेंटली क्या हुआ है कि यूएस ने कहा कि ईरानियन जो ड्रोन्स हैं उनका इस्तेमाल किया गया है अटैक करने के अंदर। फिर देखिए आप लोग, in response to the attack the US also carried out air strike on the Iranian base with in F fifteen. हम जो इस्तेमाल करते हैं वो एफ सिक्सटीन और पाकिस्तान को एफ सिक्सटीन इसने सप्लाई कर रखा है ऑलरेडी। तो एफ फिफ्टीन जो फाइटर जेट्स हैं वहाँ पर एयर स्ट्राइक की गई है और ईरानियन ऑफिशियल्स क्लेम करते हैं कि उन्होंने 11 of their soldiers were killed, यानी कि 11 सोल्जर जो है उसके अंदर मरे हैं in the attack. According to the US Central Command, Iran against attack with 10 missiles, two womens and children suffered minor injuries. कुछ इंजरी जो है वो आई है। तो दोनों तरफ से जो है वो अटैक हो रहा है। तो बेसिकली इसके अंदर एक यूएस कॉन्ट्रैक्ट जो है वो कॉन्ट्रैक्टर वो किल हुआ है, एक यूएस कॉन्ट्रैक्टर जो है वो घायल हुआ है, इंजर्ड हुआ है और पाँच यूएस सर्विस मेंबर जो है वो इसके अंदर घायल हुए हैं। यहाँ पर जो मैंने आप लोगों को इतिहास के पन्ने कुछ बताए हैं कि आखिरकार ये ऑयल और नेचुरल गैस जो है उस पर कंट्रोलिंग पावर, और वेनेजुएला के अंदर भी यही हुआ था। वेनेजुएला के अंदर जब इन्होंने यूएस ने ज्यादा ही वहाँ पर कंट्रोलिंग पावर दिखाई थी, सैंक्शंस वगैरह लगा दिए थे और उसके बाद में रिजल्ट ये था कि वेनेजुएला की जो करेंसी थी, जैसे ही वहाँ से वॉकआउट किया यूएसए ने, तो वहाँ की जो करेंसी थी वो पूरी की पूरी इकोनॉमी जो है थी, जो थी वो नीचे की तरफ आ गई। तो यूएस बेसिकली करता यही है कि हमेशा वो मिडिल ईस्ट के अंदर सारे ऑपरेशंस रन करता है और उसकी वजह से सारे युद्ध जो है वॉर्स वो होते हैं, और ये प्रिटेंड करता है कि अगर मैं यहाँ से बाहर चला गया तो यहाँ पर जो है पूरा का पूरा डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाएगा। तो ये था पूरा एयर स्ट्राइक का मामला। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में एक जनरल नॉलेज के क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। आप लोग मुझे ये बताइए कि यूएसए के अंदर एक रिवर जो है वो फ्लो होती है मिसिसिपी मिसौरी, दोनों एक दूसरे में मर्ज होती है। मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा कि वो जो रिवर है वो कौन से गल्फ के अंदर जाकर गिरती है। क्वेश्चन समझ में आया? आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर कीजिएगा, ठीक है। तो ये टॉपिक आप लोगों के समझ में आ चुका होगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।